अज हम आपको लिए बहुत भी प्यारा सा रेट कलगा केक बनाने जा रहे हैं और किसे स्पेशल वन के लिए केक बनाना है तो यह केक आप बना सकते हैं बहुत ही प्यारा लगता है तो चली इससे बनाना शीरू करते हैं सबसे पहले यहां मैंने केक को तीन लियर में काट लिया है, यह 6 इंच का केक है और यहां मैंने 1500 ग्राम प्रेमिक्स का यूज़ किया है, आप चाहें तो केक को मैदे से भी बना सकते हैं, गर के समानों से और एक कप जो मैदे का रेशियो होता है उससे आपको केक बनाना होगा तो यहां मैंने बोट पर थोड़ी से विप क्रीम लगाई और एक लेयर को सेट कर दिया है मैंने यहां पानी का यूज किया है आप शुगर सिरफ का यूज कर सकते हैं विप क्रीम को अच्छे से स्प्रेट कर दिया है और थोड़ा सा मैंने पाइनैपल क्रश डाल दिया है आप कोई फ्लेवर का केक बना सकते हैं क्रश यूज़ कर सकते हैं या बिना क्रश की भी आप इस केक को बना सकते हैं तो इस सेम प्रोसेस अपनाना है और तीनों लेयर को स कि मुझे इसमें फ्लार्स लगाने हैं और आगे नाम लिखना है तो यहां मैंने 10 इंच का बोर्ड यूज किया है तो अब मैंने यहां तीनों लेयर को सेट कर लिया है और पटा-पट यहां हम क्रम कोटिंग कर रहे हैं क्रम कोटिंग बहुत ही जरूरी होता है अगर आपको ब करेंगा लाइट कलर की है वहां पत्व बाह सा और आप क्रीम में अधियीं और बढ़िया वला ब्राइट केम अधा कर्दा यहां यह को सबाएंगे फी नार्मल करने के बाहरना को अधिक यह तो मैंने कंदेट कलर 아닌 और लिक्विड कलर को मैंने थोड़ा सा फाइनल कोटिंग के उपर डाला उसके बहुत ही हलके हाथ से स्प्रेड कर रही हूँ और पूरे केक पे जो रेड कलर है उसे मैंने अच्छे से इस तरह स्प्रेड कर दिया है तो यह देखे कितना बढ़िया रेड कलर आ गया है अगर आपको नॉर्मल इसी तरह का रेड कलर चाहिए तो आप इस तरह छोड़ सकते हैं नहीं तो आप थोड़े देर इसे जब फ्रेज में रखेंगे ना और बाहा निकालेंगे तो यह हलका सा डल हो जाता है तो इसके बाद आपको क्या करना है आपको स्प्रे करना है आपको लि की इविन नहीं है तो हलका सा इस पैचula या पालित नाइफ होती है उसे हलकी हास से आप चलाइए और जो कलर है उसे अच्छे से स्प्रेट कर दिए और यह जो रेड कलर है ये ऐसे ही बना रहेगा रेट कलगा केक बन कर तयार हो चुका है, अब इसे हमें डेकुरेट करना है, तो यहां मैंने कुछ चॉकलेट ली है, साथ में से फ्लार के डेकुरेशन करेंगे, वैसे आप इसे किसी भी तरह सजा सकते हैं, जो भी आपके पास है उससे, या जिस थीम पे आप बना रहे हैं, यहां मैंने चॉकलेट को चोटे-चोटे पीसेज में तोड़ लिया है और चॉकलेट स्वाल भी ली है और इसके उपर क्या कर रहे हैं हम लोग जो डस्ट आती है गोल्डन का लगी उसे लगा रहे हैं आप इस पर सिल्वर या कॉपर जो भी आप पैटन का केक रखना चाहते ह है उस तरह आप इसे रख सकते हैं तो मैंने रेट पे गोल्डन ही चलता है तो गोल्डन कलर का डस्ट लगाया है और यह लिक्विट जो डस्ट आता है डस्ट का ड्रॉप जो से कहते हैं इस तरह आता है आप इसको यूज करके के के साइट में डाल सकते हैं और उपर स्प्र अब करना है कुछ फ्लार्स और जो मैंने चॉकलिट्स ली है उसे से टेक्रेट करेंगे केक को तो मैंने रोज लिया है और यह जो बड़ा वला फ्लार होता है नाम क्या मैं समय याद नहीं आ रहा है आप जरूर कमेंट करके बताए अगर आपको पता है तो इस तरह मैं सजा द लग रहा था तो आप जरूर ट्राय करिएगा अगर आप इस तरह का केक बनाना चाहरे हैं तो मैंने कुछ इस तरह प्लार को अरेंज कर दिया है और जो आप चॉकलेट के पीसें बॉल है उसे आगे डाल देते हैं और यह देखिए बहुत ही प्यारा सा केक बनकर तयार होने जाता है जिससे क्रीम कडवी ना हो और केक बीड्रेट का लगा बढ़िया दिखे वह आप इस तरह कर सकते हैं तो इस वीडियो से आपको जरूर बहुत हेल्प मिली होगी कमेंट करके जरूर बताएगा इस के को जरूर प्राय करिएगा फोटो को मेरे साथ इंस्टाग्राम पर जरूर शियर करिएगा तो यहाँ जो केक है यह बनका बिलकुल तयार है बहुत ही प्यारा लग रहा है मुझे आपको कैसा लग रहा है कमेंट करके जरूर बताएग वीडियो को लाइक और शियर करें और जो लोग नए है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा बहुत ही बड़ीया बड़ीया वीडियो इस चैनल पर आते रहते हैं तो एक बाद प्रेस मिलते हैं ऐसे एक नए वीडियो के साथ तब तक लिए पाई एंड टेक केर